तो आज हम यात्रा करने वाले हैं ट्रेन नमबर 22911 इंदौर हावरा शिप रैक्स्परस में जहां हम उजयन बिना सागर दमो कटनी के रस्ते डीडियू तक यात्रा करने वाले हैं नया रूट होगा नई excitement भी होगी जब ट्रेन प्रियागराज श्योकी पहुचेगी तो ये व्लॉग सच में बहुत ही excitement से भरा होगा देखतेर ये अंतिम तक फिलहाल इस journey के शुरुवात करते हैं तो सामने अपनी ट्रेन जो है वो प्लेटपॉम पे लगाई जा चुकी है तो अपनी ट्रेन तो लग चुकी है पर एक विक्कत के बाद ये है कि सारी ट्रेनों में लगबग जो बैडिंग्स है वो मिल रही है लेकिन इस ट्रेन में बैडिंग जो है वो नहीं मिल रही है ये है तर बड़ा अच्छा लग रहा है स्टेशन पर बैठ कर चद्दर देख चच करने करने हूज करने है वाल दिए है आग सुनुरस करें करते करें ढूं मैं जलो दूद दूद में विदेर एकना थरा कूं अचारे दूद दार एज कि अपना डेपार्चर तो हो गया अंदर चलते हैं और अपनी जर्णी जो है वशुरू करते हैं तो फिलहाल अभी मैं बैठा हूँ साइड लोड सीट गई सीट मेरी नहीं किसी और की है अपनी आज की सीट है वो अपनी आज की अपरबर्थ है और अपरबर्थ पर पैट जो तो फिर नीचे होताने का मन नहीं करता है इसलिए फिलहाल मैं अभी इसी साइड लोड सीट पैठा रहूंगा जब तक देवास और ओजयान जो वो नहीं आता तो सेकेंड डेसी के साइड लोड में थोड़ी प्रिवसे मिल जाती है और देखते ही देखते पहुंच जाते है देवास जंक्शन की कि अंग कि Tavra ऑफ दू bookstore करा देवास पुहर होजो करते हैं तो तो वक्त हो चुका है रात के बारह बज़े का और पहुंच तुके हैं देवास और देवास एक जंक्शन जंक्शन इसन गोपन? जो है वो मक्षी के तरफ निकल जाती है, और हैरानी के बाद यह है, कि यहां से एक डारेक्ट लाइन मक्षी के तरफ बन चुकी है, लेकिन ट्रेणर जो है, वो वाया उज्जैन होते हैं, फिर मक्षी पहुंसती है, ज़ुश्द हो सकती है, अगर ट्रेने डारेक्ट यहां से मक्षी जाए लेकिन हो जाएगा जाएगा तो साथ यह कारण हो सकता है मार्वा प्लैट्यू पे कुछ इस तरह से यह शहर बसा हुआ है कि यहां पे जो विंड का जो फोर्स है बहुत जादा रहता है इस कारण से इस पूरे आसपास के एरिया में अपको ठीर सारे विंड विंड जो है वो देखने को मिल जाएंगे और बहुत जादा उत्वादन हो जाएंगे वादी बढ़ी है चली सर्थ और रात के गरीब बारा बच चुके हैं तो ऐसे में अभी फिलहाल चलते हैं रेस्ट करते हैं और जैन मैं आपको है इस दिखावाँगा लेकिन सुबह जब सुबह होगी तब हम बिना पहुंचने वाले होंगे और बिना से जो रू आता हूँ फिरहाल चलते हैं और रेस्ट करते हैं फिरहाल देवास से अपना रेपार्च जो जी है वो हो चुका है और मेरी अपरबर्थ है तो अपना सारा कीमती सामान साथ में लेकर सूँगा और अच्छी बात हुई कि मैंने ये कंबल ले लिया कम से कम राज जो है वो अच्छे से कर जाएगी तो सभी लोग सो गया है और अब मैं भी सोता हूँ और सीधा आप से मिलता हूँ सुबह के व ट्रिपल सिफन जिम्स इसको खेल करके सैकड़ो लोग जो है वो पैसे जीत रहे हैं और पैसे को विड्ड्रॉ भी कर रहे है इस गेम खेलना बहुत ही असान है सबसे पहले आपको बेट प्लिस करना है उसके बाद से आपको स्पिन करना है और जितना जादा मैचिस होंगे अतना जादा पैसे आप जीत सकते हो तो चली मैं भी एक थोड़ा सा बेट जो है वो लगाता हूं देखता हूं क्या होता है फिलाल मैं 125 रुपे का बेट लगा रहा हूं यहां पर टोड़ा वेट कर लेते हैं और यहां पर मैंने 625 रुपे जो है वो कमा लिए से पहले स्प और इस बात तरीफ 10,000 रुपे जो है उसका प्रॉफित होगा उतना प्रॉफित होगा मुझे कमाल है और अब मैं यह 15,625 रुपे जो है वो अपने बैंक काउंट में बहुत ही आसानी से आप पैटियम यूपिया और अपने बैंक काउंट से पैसे को वोड़ा कर सकतो यहा सकते बैंक तरह चरुब क्रासर कर बेंग है अगर आप में लिंक से यहां जाके रेजिस्टर करते हो अपना पराद ग्रॉजित करते हो तो आपको 200% का डशन मिलने माला है यहां पूस् enorm कि मुम्सिर नियुक्त करो typical 777 पैम्स खिलो ओर अच्छा कहा और जीट हूं जो है वो के खड़ी हो जाती है गुना भोपाल ललितपूर और कटनी की तरफ से लाइन से आके मिलती है इसी लिए बीना एक जंक्शन रेडिले स्टेशन है और सामने से आ रही है बनारस लोकमाने तलक कामाईनी एक्सप्रेस और WG9 के साथ किसी पैसेंजर ट्रेन की भी एंट्री हो रही है बिना जंक्शन पे और यहां हम भूपाल डेल्दी में लाइन से अलग होकर के सागल कटनी वाल रूट पर निकल चुके हैं और अभी भी मेरे कोच के लोग गहरी नीन में सोई हुए थे और मेरी केबिन में भी सभी लोग सोई हुए हैं इसलिए मैं अंदर बोर होके बाहर आता हूँ और ट्रेन खुरई रिट्वेस्टेशन पहुँच रही होती है और दूसी दरफ दमो भुपाल राज रानी एकपरस प्रस्थान के लिए तयार हो जाती है और अभी भी मेरे को पैसंजर सो रहे थे और काफी देर पैठे रहने के बाद मैं बोर होके वापस से बाहर चला जाता हूँ ट्रेन रुकी हुई थी और हलकी हलकी बारिश हो रही थी ऐसे मौसब में और चाय मिल जाती तो क्या ही कहना था और चाय मिल भी जाती है पर एकदम फीकी सी और मैं यहां एक अजीब सी चीज ढून रहा था जी हां हमेशा के तरह मैं तूटपेस लाना बोल जाता हूँ तो दूर उस सर्फ मुझे एक छोटा सा स्टॉल दिख रहा है अब दिखें वहां पर मिलता है कि ने मिलता है मुझे तूटपेस्ट इस सामने वाले स्टॉल पर मुझे उम्मीद थी कि मिल जाएगा लेकिन यहां पर तूटपेस तो जब वो कदम था चलिए अपने डेपार्टर का वक्त हो चुका है यहां से तो बिना तूटपेस लिए सागर स्टेशन से भी ट्रेन निकल जाती है और सागर रेल्वे स्टेशन हमेशा सही साफ सफाई के मामले में अवल रहा है सागर स्टेशन से निकलने के बाद वापस से मैं सीट पर जाता हूँ और वहीं लोग अभी भी सो रहे थे और नीन इतनी गहरी थी कि फोन के रिंग होने के बाद भी किसी ने आके न खोली खेर सागर स्टेशन से कुछी दूरी बाद दमोर हिर्वे स्टेशन भी आ जाता है और बाकी दमों में मुझे इसके अलावा कुछ खास दिखा नहीं बाकी जो लोग यहां के हो मुझे जरूर से दमों के बारे में कुछ स्पेशल होत तो बताना एंपी में भारी भारिश के बाद नदियों तो फान पे थी ही साती साथ हर तरफ हर याली फैली हुई थी और इस रूट पर भी थोड़े समय के लिए खुबसूरत घाट सेक्शन आता है मुड़र नदियोड票 कर तो ये हुआतक है अज़र थोडाना और आखिरकार पहुंच जाते हैं कटनी मरवारा रेल्वेस्टेशन और बिना में बिफोर टाइम आने वाली गाड़ी यहां एक घंटे तीस मिनट देरी से आती है कटनी में समोसे मृत्ती ना मलने कारण से इड़ी लेता हूँ यहां की चाय भी आज काफी फीकी लगी अचा एक जरूरी बात की कटनी के चारों तरफ कटनी नाम से स्टेशन है एक कटनी मुडवारा है, कटनी साउथ है, न्यू कटनी है और कटनी जंक्शन जिसे अब भी हम स्किप करने वाले हैं और यह हम कटनी जबलपुर में लाइन में एंटर कर रहे हैं और कटनी जंक्शन स्किप करने वाले हैं और यहां मुझे मिल जाती है हावरा से इंदॉर जाने वाली शिप्रा एक्स्प्रेस ते लेख और फाइनली लोग अब उठ जाते हैं और अब मैं लोवर बटे बैठ सकता हूँ पर इडली टेस्ट करनी थी तो अपर बच सही थी पर इडली का टेस्ट उतना चाह नहीं था और इन पहाड़ियों को दिख करके लगता है जैसे मईहर स्टेशन भी बस आने ही वाला है ये इतनी भीड़ा रही है गया या किसी का वेलकम करने के लिए इतनी भीड़ है नहीं ये वागी ही भीड़ा रही है मैहर स्टेशन पे मेंली माशार्दा देवी मंदर जाने और आने वालोग की भीड़ रहती है और यूपी बिहार एंपी के लोग यहां हर खुशी के मौके पे दर्शन के लिए आते रहते हैं मुझे लगा किसी पैसेंजर ट्रेन को ओवर्टिक कर रहे हैं पर यह तो एननजी ट्रेन थी और इस रूट पे हर आदे घंटे पे कोई न कोई स्टेशन आ जाता है फिलहाल सतना जंक्शन पहुँच रहे हैं जब हम इंदोर से निकले थे तो मौसम बहुत ही बढ़िया था बादल थे बारिश हो रही थी लेकिन जैसे हम कटनी के आगे निकले ना उसके बाद से तेज धूब गर्मी वह शुरू ही वैसे बात कर ट्रेन के सतना पहुँचने की तो यहां पहुँचने का सही समय था दो ट्रेन पहुची है ठीक एक घंटे बाद यानि की दो पहर के दो बजे अला कि ट्रेन गेर घंटे डेट चल लेती लेकिन वैसे ट्रेन को बहुत स्लैक दिया हुआ है और हो सकता है कि ट्रेन डीडियू पहुंचते-पहुंचते ओन टाइम पहुचे या फिर प्रियागराश सतना जंक्चन इसलिए है क्योंकि यहां से रीवा के लिए एक लाइन जाती है जिस जगे पहरे डीजल इंजन दिखा करते थे आज वहां डीजल इंजन की जगह सिर्फ इलेक्टरिक इंजन दिखाई दे रहे हैं और यह मैंने ट्रेन का लंच ओर्डर किया था जिसकी कॉलिटी बहुत ही वहायात थी पर डाल थोड़ी से अच्छी थी तो अपना खाना खुद लेकर किस ट्रेन में आ जाओ तो जादा अच्छा रहेगा और अब फाइनली ट्रेन यूपी में एंटर कर चुकी है बहुत सालों पहले यहां पर न एमिर्थिया जो है वो मिला करती थी यहां वो मिर्थिया नहीं है तो फिलहाल पहुंच चुके हैं मानिकपोर जंक्शन और ट्रेन के यहां पहुंचने का सही जमीड़ी था दो बच करके पच्पर मिटका और ट्रेन यहां ऑल्मोस्ट अठारे मिटवी दरी निए पहुंची है और मैना से पहले ही बोला था ट् तो बिल्खुल ट्रेन मानिकुर को जंक्शन जो बोलते हैं तो मानिकपुर को जंक्शन इसलिए बोलते हैं कि यहां से एक लाइन जो है वो बांदा की तरफ निकल जाती है वाया चित्रकूर धाम कर भी अरे इमिर्थी कहा रहे गया अब मुझे जो इमिर्थी आयना वो रिख रही है वहां कोई दिखा ही नहीं मुझे और यह बड़ा स्कैम होगा मेरे साथ काश देख जाता है यह लिजे चेंपुलिंग जो है वो होगी है आपका कहीं है चेंपुलिंग मेरे लिए तो नहीं हुई मुझे इमिर्थी आ जो थी वो लेनी थी लेकिन काफी दूरी रिख पर बोलो गया तो रिख बिल्को ही रहुँगा भी मिल गयी मिल गयी भाई मिल गयी कहते हैं किसी चीज को शिद्ध से चाहो तो पूरी काशना उसे तुम से मिराने की साजिश में लग जाती यह शायरे चेंपुलिंग जो है वो मेरे लिए हुई ती यहां की जलेविय जरूर ट्राइ करना है और वागई काफी अच्छी काफी टेस्टी लगती है और शायद इसलिए मैं इसको फेमस बोलता हूँ लेकिन हाँ जब भी अगर आप मानिकोट से गुजरो ना तो जरूर यहां के जो जनीबियां इसको ट्राइ करना कुछ अलग स्वाथ जो है वह आपको फील होगा बच्मन की यादें है वह तादा होगी है और हमारी ट्रेन बतानी क्यों रुकी है शायद से स्यारू हुआ और यह है हमारी सबसे लेजन्डरी गारी वहा नगरी एक्स्प्रेस इस ट्रेन का आगमन हुआ और हमारी ट्रेन का यहां से प्रस्थान हुआ हुआ बारिश के बीच कुलहड में चाय मिल जाती है तो चाय कैसी भी हो कुलहड में आते ही स्वाद बदल जाता है अब यही वो जगह है जहां पर ट्रेन जो है वो और लेट होती है वैसे हमारी ट्रेन और लेट हो जुकी है मुझे लगा शायद फोर थर्टी फाई पर हम बहुत ही आराम जे पहुँच जाएंगे प्र्याग्राज पर ट्रेन बहुत रुकी और आलम यह है कि पांच बजने को आये और अभी भी ट्रेन नैनी नी पहुची है तो प्रयाग्राज पहुचने का जो सपना से जल्दी पहुचने का वो तो घटम हो चुका है पता नी क्यों ऐसा क्यों होता है कि रेलवेज इतनी लेट करते है टेनों को और खास तोर पर प्रयाग्राज के बात करे ना तो कितना ज्यादा और ले टोटी ट्रेन यहाँ पर अच्छी बात थी कि ज़ाद देड़ तक गाड़ी आउटर में खड़ी नीरी और नैनी जंग्चन को बाइपास करके हम पहुच रहे हैं प्रयाग राज शिवकी की तरफ और सामने कोल दो ट्रेन आ रही थी प्रयाग राज जंग्चन से और यह शायद से आनन्द विहार का माख्या सुपरफास थी तो फिल्हाल वक्त हो चुका है करीब 5 बज करके 15 मिनट का और फाइनली पहुच चुके हैं प्रयाग राज शिवकी वैसे यहां पहुचने का सई समय था शाम के चार बज करके 45 मिनट पर ट्रेन जो है वो लेट पहुची यहां पर और यह जा रही है कामक्या आनन्द विहा और यह जो गारिया है न यह प्रयाग राज जंक्षन से आती है और जिनको डीडू के तरफ जाना होता है विन्द हाचल मिर्दा पर होते हुए वो इसी तरफ से जाती है और हमाई ट्रेन भी अब आगे इसी लाइने मिलने वाली है और जैसी हम प्रयाग राज डीडू में मिलेंगे उसके बाद से हो सकता है कि शायद हमारी ट्रेन को खुछ और ट्रेन जो है वो ओवर्टेक करें वैसे हमारी ट्रेन ने किसी को ओवर्टेक तो किया नहीं इसको तो इसकारण से हो सकता है कि इस ट्रैक पर इसको कई सारे ट्रेन जो है वो ओवर्टेक करें दिखते ह तो इन दौर से करीब 930 km के जगनी जो है वो पूरी हो चुकी अभी और हमारी ट्रेन जो है वो करीब आदे गंटे आज लेट पहुंची है ऐसे में फिलहाल दो ट्रेन जो है वो हमारी ट्रेन को बटेक कर सकती है एक है बार मेर हावरा और दूसरी है सीमान चल तो यह दोनों ट्रेन जो है यह हमारी ट्रेन को बटेक करेंगी तो यह थी बीका नेर हावडा जो यहीं पर ओवर्टेक करके चलीगी हमें अब वेट करते हैं और शायद से सीमान चल भी हमें यहीं पर ओवर्टेक करेगी फिरहाल अफना डिपार्चर यहां से हो चुका है लेकिन सीमान चल और काल का मेल फिरहाल पीछे है और अगर देखा जाए तो दीडिव पहले सीमान चल पहुंचती तो वो तो और ट्रेन को क्या चू करने वाली है बाकि बात फिर एक काल का मेल आई कि तो उसका भी कुछ भ और संसेट देखते देखते मैं चला जाता हूँ जनरल क्लास में जहाँ एक अलगी दुनिया नजर आती है लोग ऐसे दूसरे से मिल जाते हैं बाते करते हैं जैसे बर्सों से दूसरे को जानते हूँ तमसा बाद तमसा करते हैं करें तो कि अगरी तरह रहें लिकिन अगर्जादा चलेंगी तो जहाँ तो जाहिर तव पर जो जो लोग कैसे भी सफर करते हैं उसमें ख़ड़े करके तने लंबी दूरी का सफर करते हैं उनको जो है वो सेट मिल सके तो ये एक फाइदा हो सकता है जो लोग जो जो लोग जो लेकिन इसमें बहुत वक्त लगेगा मैं क्यों ही जुट बूजू और ये सब होने में अभी बह और यहां हम ओवर्टेक कर रहे हैं बीकानेर हावडा सोपरफास एक्सपरस को जो अभी हमें प्रियागराद छेवकी में ओवर्टेक करके गई थी बातर शेखर दिए जाना बहुए जो जो चाहरे हैं असितल जाओण है येश्टेक करद़ भी हम थार जाएखर भी बात की अलेग्टेक को जातने जारे हैं गिएर्टेक कर फोग्त दूंयार में अलेकिन के बात जाएं उसलावदावावदावावदार शौन प्राबड़क महाँ बोधी वाप देख वो जनर्र में लोग कैसे लड़ाई कर रहे हैं अंदर बैठने के लिए अच्छा बात करें विंध्याजल कीना तो बहुत जादा मात्रा में शदहलू आते हैं माँ विंध्यावाशनी के दर्शन के लिए अच्छा आताराम कया और यह सारी भीड वो उसी लिए है आप आरे जो कूप पैसेंजर से वो भी यहीं पर ट्रें को डीबोड किये आकि मंदिर में दर्शन करके वापस बनारस जो हो जा सके महाबोधी के साथ सब अपनी ट्रेंड का भी डेपार्चर ते रिंध्याचल से वो चुक है पर आच्छुकी है सब्ड़्यवाद अपना अपना डेपार्चर जो है विंध्याचल से हो चुका है बागी हमारे जो को पैसंजर थे वो लोगोने ट्रें को डीबूट कर दे हैंपे तो रहा होल्ट जो है मिर्दा परोने वाला है और इंट्रेशन चीज ये है कि शाथ किलमेटर के अंदर ही साथ नी बलकि 40 किमेटर के अंदर अलमोस्स तीन स्टॉप्स है तो ये बहुत ही सोचना वाली बात है और और चीज ये देखना है कि जो पेका निर हावड एक्सपर्स थी वो हमें ओवर्टेक करती है या नहीं करती कि करना तो चाहिए अगर देखा जाए तो उस ट्रेन का डेडियो में जो अर्राइवल है वो करीब 6 बच करके 18 मिल पर हाला कि ट्रेन एगंडा लेट चल रही है लेकिन फिल भी उसको हमसे पहल करना चाहिए तो उवर्टेक तो वो करीगी तो यही लॉजिक समझ वनी आा है कि वह में ओवर्टेक करने जाती है फिर हम उसको अष़फिक करते हैं अग्धियो पहुँअने से पहले वो भी हमएश बर्टेक करें बड़िंग से जटनी है और एग्धा लास्ट फेज पर हम जर्णी बस अब एंड होने वाली है, क्योंकि मैं डेडियू में ट्रेन को डिबोट करूँगा, हाला कि ट्रेन हावरा तक जाने वाली है, लेकिन वहां तक सफर करने को वोई इरादा नहीं है, वोगी क्योंकि सारा जो सेक्शन है वो रात के अंदर में निकलने वाला है, तो कोई मतलब नहीं है उसको शूट करने का, तो फाइनली पहुत चुके हैं मिर्जापुर, और मिर्जापुर कर नाम सुनते ही आप लोग को ये वेफ सेरी जो है वो दिमाग में आती होगी, और खून, खराबा, वाइलेंस, इस सब आपको दिखता होगा, लेकिन असल में ऐस की बहुत सांई, मिर्जापुर जो है वो बहुत ही शान्त एरिया है है, हाँ cuzן जरूर से यहां है, फेंसे लेकiblical की पजो बहुत बहुतigare लगाय और बहुत बढ़ी है, और सबसे खोबशूरर मिर्दापुर के यह है कि यह बहुत अच्छे-च्छे Waterfalls है, एक और कपरे इल स जानते हैं और अब हमें ही भी देखना है कि जो पीका निर्हावरा एक्सपर्स है वो भी आती है नहीं आती है आपे फिलहाल तो कोई उमीद दिखनी रही और हमारा डेपार्चर यहां से हो गया तो यहां तो कोई ओवर्टिक नहीं होगा वैसे दोनों का हॉल्ट है आप तो कि ओवर्टिक जो है वो होता है नहीं होता है नाम नाम क्या आपका चलो ठीके अराम चलो ठीके भाई श्रीज केश्री बाई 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 काफी अच्छा रखता है जब ऐसे कोई मिल जाता है हांगल पूर लोग मानेते लगए तो जैसे इसे शाम धल दिये ना वैसे वैसे घर पहुंचनी के जो उत्सुकता है बढ़ती या रही है अच्छा एक और चीज फिलाल हम चुनार पहुंच चुके हैं और चुनार जो है वो मिर्दापुर गंदरी में आता और सबसे इंट्रेस्टिन चीज यह है कि 40 किमेटर सब्सक्राइब कम के फासले में तीन हॉल्ट्स पर एक साथ एक तो विंद्राचल फिर मिर्दापुर और यह चुनार तो यह सोचना वाली बात है कि इतने सारे हॉल्ट जो दिये हो गया है अच्छा शायद से को ट्रेन आ रही है और हावड़ा और बीका ने हावड़ा भी यहां पर ओवर्टीक खरी देखते हैं क्या होता है यह तो ग्रेबल होगी है आई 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 अच्छी सरकीर जो हमारी को पैसेंजर थे उन्हों ने अपना यह जो ग्लासे जना वो छोड़ दिया यह गलत बात हुई ना उनके साथ मेरे बास उनका फोन नंबर भी नहीं है कुछ कॉंटेक्ट कर पाऊं तो फाइनली करीब एक हजार सतर किमेंटर के जर्णी पूरी करके पहुंच चुके अपने डेस्टनेशन यानि की दी यू दिया लुपाल दिया जंक्शन हलाकि ट्रेन जो है वो सुबह हावड़ा पहुंची करीब साथ बजे लेकिन ट्रेन को डीबोर मैं इसलिए कर रहा हो यहां पर हो कि यहां से घर पास में है और रात की जर्णी दिखाने को मतलब नहीं है और सुबह हावड़ा ट्रेन पहुंच जाएगी तो यह बहुत ही ब तो यह की ट्रेन अराउंड डेड़ घंटे लेट चल रही थी लेकिन यहां पर ट्रेन का अराइवल 10 मिन्यट पहले हो रहा है हलाकि ट्रेन को बहुत सलैक मिला हुए हुआ है मतलब चालिस क्मेटर के लिए डेड़ गंटे का वक्त मिला हुए है तो अलिग काफी साच्थि ट्रेड ने कवर कर लिया बाकी प्रयाग्राद चोकी से यहां तक कर जो रंधाना वो बहुत थी बढ़िया था मदर ट्रेड फ्लाट 130 के रफ्तार में चली तो फाइनली शिप्रा एक्परस में अपनी एक खूबशुद त्यात्रा तीन द्यालोपाद आजेंशन पर खत्म हो जाती है चली मिलते हैं आपसे एक नए व्लॉग में आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिंद और गॉट ब्रेस यूँ और अज़ियो और अज़ियो और अज़ियो प्रना एक नए व्लॉग में उन्मी जَّगे का वमें आपसे एक वह से बहुत-बहँत का ओनना, ये झाले हैं एक चली हैं मुला हैंने किसमा कर शेत किर जुबने मुलभ ये पैए मुली हैं लिसके सब्स्कति प्लास, अज़ियो आएफ ग पर किसा दोंदुज़ियो झाग है